हाई गाइस वेलकूम टू माई चैनल आज मैं यह दिखिए कॉलर वाली टॉप डाउन स्वेटर बना रहे हूं जिसमें सबसे पहले जो इसमें कॉलर बनाएंगे यह कॉलर कैसे बनेगी यह मैं आप सभी के साथ सेयर करेंगी इसके साथ-साथ यह पैपिंग जो है यह कोर कोई बेस फंदे लेनी होंगे जितने भी फंदे आप को छाहएं लें। श define लेंगे कर्टम में यहां से सभी 67 में बताउंगी जो है इसमें टोटल में जो है 126 में उसके बाद बनाएं तो उसमें 26 फंदे 126 126 फंद में मेरा यह भी आया है किनारे से भी मैं यह जो प्रॉन प्रॉपाइपिंग अगले हुँ उसमें बी यह फंद की हमारा इसमें एट हुआ है तो चलिए इसे हम बनाने स्टार्ट कर लेते हैं इस color को बनाने के लिए इसमें मैंने 126 फंदे ली हूँ इसके बाद पहली लाइन मैंने उल्टा उल्टा बुनाई की हैं और दूसरी लाइन सीधी सीधी इस तरह से ये दो लाइन बुनने के बाद इस तरह से देख रहा है इसका अगला line जो होगा और अगला प्रोसेस जोगा वह हम देख लेते हैं इसमें इसमें से मैंने 16 फंदे जो है यहां से मैंने बिना बुने उतार लिए अब इस कलर के उनके में ज़रुत नहीं है देखे मैं यहां से कट कर दी हूं और 16 फंदे मैंने बिना बुने राइट वाले निडिल पर ले लिए हूं उसके बाद यहां पर को हम बैक लूप से बुनाई करेंगे दूसरी कलर के उनसे जिस कलर का हम आगे बुनाई करेंगे या कॉलर बनाना चाहते हैं कि इस तरह से इसके बाद एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टी की बुनाई होगी तो एक फंदा हमारा यहां पर सीधा बुना गया धागाे करेंगे और एक फंदा उल्टा होगा फिर धागा पिछे एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा और फिर एक फंदा इस तरह से हम 19 फंदे रहने तक हम इसे बून लेंगे एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा का बुना यहां कर लेंगे इस तरह से देखे और यहां नाइन तिल फंदे रहने तक बुनेंगे दो लाइन में बताऊँ है इनी दो लाइन को आपको ध्यान से देखना है इनी दो लाइन को बार बार रिपीट करके आगे बनाना है यह देखें यहां तक हमने एक सिधे एक उल्टे की बुनाई कर ली और इधर मैंने 19 फंदे रखे हैं अब इधर से देखें यह वाले फंदे जो हैं हमारे बैक साइट से हम ऐसे लाएंगे और यहां पर के इन तीन फंदों को हम इस तरह से फ्रंट से हम तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे तो सीधी साइड में हमने दोनों साइड से जो है एक एक फंदे घटे हैं दो फंदा इधर का लिया हमने और एक फंदा यह 17 फंदे में से एक फंदे का लिया है मैंने और फिर यहीं से हम टर्ण कर जाएंगे यहां ही पर से टर्ण करेंगे और जो फंदे जैसे दिख रहे हैं सीधे के उपर सीधा उल्टे के उपर उल्टा हम बनेंगे यह दिख्या अब सीधा उल्टा यह सीधा फंदा है तो दागा पीछी कर लेंगे और यह सीधा बनेंगे उल्टा बुनेंगे, सीधा बुनेंगे और उल्टा बुनेंगे इस तरह से निस लाइन को कम्प्लेट करते हैं उल्टी साइड से यह उल्टी साइड की जो लाइन है वो हमारी कम्प्लेट हो गए और हम देखी यही पर से हम टर्न करेंगे देखी यहां से और ऐएसे यह आगे का फंदे हम नहीं बुनें कर रहे हैं अब यहाँ पर हम सीधी साइड में हैं तो सीधी सैट में देख लेजी ये वाले फंदे को ऐसे लेंगे इस पर डालेंगे और ये वाले फंदे को हम आगे से आसे लेंगे twist करेंगे और ब्लू वाले फंदे पीछे ले जाएंगे यहां पर इस तरह से रखेंगे अब इन तीन फंदों को हो एक साथ बुल लेंगे बैक साइट से देखिए इस तरह से इन की दो लाइन को वार-बार रिपीट करना है कि वापस से मैं एक बार और और बता देना चाहाती हूं like यह ठीज तीन फंदों का हमने एक फंद बना लिया और फिर देखिए सीधे के उपर सीधा यह बाडं बनाना है सिधे के उपर सिधा और उल्टे के उपर उल्टा तो ये सीधा फंदा है और ये उल्टा फंदा है, और इस तरह से फीर हम आगे तक बना लेंगे, यहां तक यहां दो फंदे रहने तक हम बुनाई कर लेते हैं यह देखिए लास्ट कमरा दो फंदा बचा है इन दो फंदों पहला फंद ऐसे करेंगे और बेक साइट से यह द्यू वाले दूसरे कलर है यह फंद को हम ऐसे बेकस्याट से लाएंगे मजैं इस तरह से दागा पीछे करेंगे और यहां से इन दो फंदो को हम फ्रंट से ऐसे तीन फंदा अर्beryे एक फंदा बना लेंगे इस तरह से यह तीन पंदा का एक फंदा बन गया अब यहीं से हम टंड करेंगे और उल्टी साइट से हम सीधे के उपर सीधा और उल्टे के उपर उल्टा बुरनेंगे इसी तरह इन्हीं दो लाइन को हमें बार बार रिपीट करते हुए बनानी है तब तक जब तक कि हमारे यहां तक के कवर ना चाहिए एक फंदे को छोड़कर एक फंदे लास्ट वाले फंदे को में कवर नहीं करना है बाकी फंदे को हमें एक एक करके कवर कर लेना है तो इसी तरह से हम पहले इन दो लाइन को रिपीट करते हुए आगे बना लेते हैं कि अग्याइब लटे साइड से यह लाइन कंप्लीट करने के बाद हम फिर यहीं से टरंड करेंगे अब यहां पर देखिए यहां पर नाइन फंदे बचे हैं दो चाह चे आट बाकी के एट फंदे हमने इसमें गटा दिये हैं इसमें कनवर्ट कर दिये अब इधर से भी हमने केक फंदे घटाते गई हैं इस तरह से इसके बाद यहां पर देखिए इस तरह का सेफ हमारा बनकर तयार हुआ है अब इस लाइन से जो हम फंदे घटाएंगे नहीं सिर्फ इसमें जो है इसमें जो है जोएंट करते जाएंगे उसके लिए क्या यहां दो फंदों का हम एक फंदा करेंगे इस तरह से दो फंदों का एक फंदा करेंगे बाकी फिर जैसे हम बुन रहे थे पैसे ही बुनेंगे और इधर भी हम उसी तरह से दो फंदों का ही एक फंदा करेंगे एक ये वाला फंदा और एक ये वाला फंदा इस तरह से करते हु इस तरह से जो ताकि यह पैपिंग के तरह दिखने लगे यहां पर दिखिए अब 8 फंदे तक हमने इसमें एड़ कर दिया और यहां साथ-साथ में जोएंट भी हो गया अब एक फंदा लास्ट ही बचा है इन फंदों को भी हम छोड़ेंगे यहां पर उसके बाद देखिए य पहले 18 फंदे यहां बुनेंगे एक फंदा सीधा एक फंदे के उल्टी बुनाई करते हुए हां 18 फंदे बुनेंगे यह 18 फंदे बुनने के बाद यहां पर एक हम मार्क लगा देंगे मार्कर लगाने के बाद आगे फिर हम इसी तरह 38 फंदे बुनेंगे यहां पर जैसे बुनाई चल रही है उसी तरह से बुनेंगे और 38 फंदे बुनेंगे बुनने के बाद यहां पर एक हम मार्कर लगा दिये अब यह देखना कि मार्कर दोनों कहां और कैसे लगाएं जितने निसले बिदे यहां पर 37 फंद मूर्णन पर 64 को दोनों व्हाँ ज्off करन लगार उन्हां ठानल आर्फ पतबार फार नहीं हो पाते हैं एक स hedge Claude कम जादा हो जाते हैं यहां पर डियाँ पार il found probably दी और possa पागी के जो यहां पर 36 फंदे बचे वह इधर 18 और 18 फंदे हम रखें अब देखें इतना इस तरह से डिवाइट करने के बाद हम यहीं से टर्ण करेंगे आगे का जो है यहां पर 18 फंदे हम अभी बुनाई नहीं कर रहे हैं और यहां से अब देखें यह मार्कर को इधर हम र होनेंगे तो अगले मार्कर तक पहले हम बुल लेते हैं यह देखें यह मार्कर तक हम बना लिए अब यह मार्कर निकाल लेंगे अब यहां से चार फंदे और हम आगे बुन लेंगे वान टू थ्री और फोर यह फोर फंदे बुनाई करने के बाद फेस से हम यहां पर मार्कर लगाएंगे और यहीं से टर्ण करेंगे देखें यहां से यहां से टर्ण करने के बाद बागी के फंदे को फिर हम अगले मार्कर तक बुनेंगे यह उल्टा फंदा फिर यहां से सीधा फंदा एक उल्टा एक सीधा फिर उसी तरह से हम बुनेंगे यह मार्कर तक बुनाई करने के बाद देखें हम यहां पर आगे यह मार्कर को निकालेंगे फिर यहां से हम फोर फंदे और आगे बुन लेंगे फिर यहां पर एक मार्कर लगाएंगे और यहीं से हम टर्न करेंगे आगे हम बुनाई नहीं करेंगे फिर अगली मार्कर तक फिर हम बुन लेंगे यहां से यहां से हम लेंगे यह मार्कर तक हम पाँचे और यहां से हम फोर फंदे और बुन लेंगे आगे फिर यहां से यहां तक बुनेंगे अगली मार्कर तक और फिर यहां से हम फिर फोर फंदे आगे तक बुनाई कर लेंगे यहां तक हम बुनाई करेंगे मार्कर तक बुनाई करने के बाद फिर आगे हम चार फंदा और बुन लेंगे यहां पर से फिर यहां पर हम मार्कर लगा लेंगे और यहां से फिर हम अगली मार्कर तक टर्ण करेंगे और अगली मार्कर तक हम बुनाई करेंगे मार्कर तक बुनाई करने के बाद फिर से हम आगे चार फंदे और बुन लेंगे यह देखे इस तरह से यह 4-4 फंदे हम आगे बढ़ते हुए हम यह 3 बार हम बुनें और इधर बे मारे 2 बार हो चुके हैं तीसरी बार और हम इधर से टर्ण करके यहां तक बुनेंगे और फिर 4 फंदे आगे तक बुनाई कर लेंगे फिर इधर से हम टर्ण जब करेंगे तो फिर से 4 फंदे बुनेंगे फिर इधर से टर्ण करके फिर से हम 4 फंदे आगे तक बुन लेंगे उसके बाद दोनों साइट 2-2 फंदे बच जाते हैं यह 2-2 फंदे फिर टर्ण करके हम कवर कर लेंगे इस तरह से सारे फंदे को हम पहल वो फंदा यहां पर यह दो फंदे को हम इसमें एड़ कर लेंगे तो लास्ट का फंदा यह उल्टा फंदा हुआ तागा पीछे करेंगे यह सीधा वाला फंदा है तो सीधे वाले फंदे को अब हम यह वाले फंदे को भी इसके साथ जोइंट करेंगे लास्ट है यह इस तरह स और इधर से हम、 एक साथ बुन देंगे, दू फंदों का एक फंदा कर देंगे यहाँ पर तो यहाँ पर हमारा जॉइंट हो जाएगा यहां पर यह वाले फंदे जोइंट होने के बाद अब यहां से टंड करेंगे और यहां से यहां तक बुनेंगे और यह वाले फंदे को भी हम उसमें जोइंट करेंगे और यह देखें यह वाला फंदा और यह वाला फंदा एक साथ हम बुन देगे उल्टी साइड से हैं इसलिए इसमें फंदे को पलट नना नहीं एक साथ हम दोनों फंदों को लेकर हम बुन देगे और इसके साथ हम जोइंट कर दिये तो अब देखिए जो कॉलर जो है बनकर त्यार हो गया इसमें भी यह देखना है कि फंदे हम कैसे लेंगे तो इसमें देखें टोडल हम करेंगे टोटल हो गया उसके बाद यहां पर हम जितना यह फंदे यहां रखेंगे इस तरह से इसमें जो फंदे बनाए और इसमें जोवन्ट किये हैं.. जितने इसमें 17फंदे रखें हैं आप 17 या बड़े के बनाएँए तो आप 20 पंदे तक आप 19,20 पंदे तक , उतना में भड़े का भी आप बना सकते हैं लास्ट आप इससे जभी छोटा स्वेटरा बनाना चाहेंगा कॉलर थोड़ा छोटा रखना चाहते हैं वैसे इतना यह परफेक्ट साइज है आप जदी रखना चाहते हैं तो आप एक दो फंदे यहां पर आप कम रख सकते हैं पेस्ट इतना ही है क्योंकि देखिए इस तरह स स्लाइब में है इसे लिए बन के पहनने के बाद यह इस तरह से फोल्ड होते हैं यह इस तरह से बन कर निकलते हैं यह इतना आपका रहेगा तो यह साइज हमारा कॉलर का यह परफेक्ट है तो चलिए इसका अगला वीडियो भी मैं अपलोड करूंगी टॉप डाउन के साथ में टॉप डाउन स्वेटर कैसे बनेगा वह भी मैं बताऊंगी तो आप अगली वीडियो भी आप ज़रूर दिखिए और इस वीडियो को भी आप ज़रूर नहीं एगा सेर किजेगा थेंक्यू